और ये रिकॉर्डिंग भी डाल दूंगा। चलिए, तो अभी जो हम आ, ये जो इमीडिएट हम क्लास ले रहे हैं, ये ले रहे हैं हम सिर्फ और सिर्फ डाउट सेशन। और डाउट सेशन किसका ले रहे हैं सर? कॉस्ट ऑफ कैपिटल का, करेक्ट है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल में काफी सारे स्टूडेंट का एक ही डाउट आ रहा है बार बार कि सर यहाँ पे मार्केट वैल्यू की, केपी, ये सभी जितने दे रखे हैं इन सभी का क्या करना है, इसको कैसे ट्रीट करना है। मैं अभी सारा हैंड रेज बंद कर रहा हूँ। तो बच्चों का यही डाउट आ रहा है कि सर ये कभी मार्केट वैल्यू लिया जा रहा है, कभी बुक वैल्यू। तो मैं तीन एग्जाम्पल कराऊंगा, ज्यादा नहीं दस मिनट का टाइम लूंगा, और तीन एग्जाम्पल में आपका सारा का सारा डाउट क्लियर हो जाएगा कॉस्ट ऑफ कैपिटल से रिलेटेड। कल एग्जाम है इसलिए मैंने इंस्टेंट रख लिया क्लास। सबसे पहले एक क्वेश्चन है जिसके अंदर इक्विटी शेयर दे रखा है आपको, प्रेफरेंस शेयर दे रखा है, डिबेंचर्स दे रखा है, डिविडेंड दे रखा है आपको दो रुपए, मार्केट प्राइस दे रखा है आपको, और ये 98। केडी, केपी और केई का फॉर्मूला जो है यहाँ पे है। रिडीमेबल और इरिडीमेबल वाली बात नहीं कर रहे, एक समझ में आ गया तो नेट प्रोसीड्स में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है बच्चों को। इसके सॉल्यूशन की अगर हम बात करें, मैं पहले बुक वैल्यू करके दिखाऊंगा, फिर मैं इसी क्वेश्चंस को मार्केट प्राइस से भी करके दिखाऊंगा, ताकि कंपैरिजन थोड़ा सा इजी हो जाए आपके लिए, ठीक है ना। बुक वैल्यू से भी कर लेंगे और मार्केट प्राइस से भी कर लेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा इधर कर देते हैं। प्रोडक्ट कॉस्ट तो बड़ा जरा सा ही लेना होता है। यहाँ पे फंड वैल्यू, ये ले लीजिए फंड, ये ले लीजिए कॉस्ट, और ये ले लेंगे प्रोडक्ट। सबसे पहले इक्विटी शेयर कैपिटल, और ये मैं बुक वैल्यू से कर रहा हूं, ठीक है। पहली बात आप समझिए, मेरे को इस केस के अंदर यही बुक वैल्यू उठाना है, दैट इज एक लाख रुपए, preference share capital that is पचास हजार रुपए, और आपका इक्विटी डिबेंचर दैट इज डेढ़ लाख रुपए। अब हमें सबसे पहले यहाँ फाइंड करना पड़ेगा दैट इज केई। अगर मैं केई की बात करूं, केई फाइंड करेंगे सर। केई क्या होगा? केई होगा हमारा एक तो इंटरेस्ट डिवाइडेड बाय मार्केट। तो यहाँ पे इंटरेस्ट जो कैलकुलेट होगा वो इंटरेस्ट तो इसी पे कैलकुलेट होगा, दैट इज आपका दस रुपए। लेकिन जो डिवाइड एनपी करेंगे, एनपी हम मार्केट प्राइस लेंगे, दैट इज आपका एक सौ दस रुपए। टैक्स दे नहीं रखा, मैं टैक्स ले लेता हूं, चलो टैक्स मान लो थर्टी परसेंट है, तो यहां वन माइनस में टी कर देंगे, ठीक है, वन माइनस में टी, वन माइनस टी की बात करें, वन माइनस जीरो पॉइंट थ्री, तो आपका आ जाएगा सेवन डिवाइडेड बाय एक सौ दस इंटू हंड्रेड, ये आ गया हमारा six point three six six three six आ गया। तो डिबेंचर में हम लिखेंगे zero point zero six three. आ, मैंने के ई की जगह डिबेंचर लिख दिया, ये के डी है। चलो अब के ई निकाल लेते हैं। के ई एवरी स्टूडेंट को पता है, डी वन दे रखा है आपको दो रुपए और मार्केट प्राइस बीस। इसमें किसी बच्चे का मैंने नहीं देखा डाउट कि आया हो, ठीक है, दस परसेंट आ गया, दस परसेंट यानी जीरो पॉइंट वन। अगला केपी अगर निकालें हम यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में, तो केपी हमारा डिविडेंड हम जो निकालेंगे, डिविडेंड किस पे निकालेंगे सर, मान लेते हैं टेन परसेंट है, तो ये डिविडेंड तो फेस वैल्यू पे निकलेगा, दैट इज दस होगा, लेकिन डिवाइड जो करेंगे हमेशा मार्केट प्राइस 98 दे रखा है, तो 98 इंटू में 100 कर देंगे, तो 10 डिवाइडेड बाय 98 इंटू में 100, तो ये आ गया हमारा 10.20, ठीक है, तो 0.120। अब इसका मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, क्लियर है। अब इसका मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, मल्टीप्लाई करके जो भी व्हाटएवर आता है, जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पे आ गया हमारा दस हजार और यहाँ पे हमारा one point zero, ten point zero है ना, वन टू जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो पचास हजार इंटू में पॉइंट वन, ये छः हजार और point zero six three into में डेढ़ लाख, ये आ गया नाइन फोर फाइव जीरो। इन सभी का टोटल कर लेते हैं, दस हजार, छः हजार, फोर फाइव जीरो, दैट इज आपका आ गया पच्चीस चार सौ पचास। अब आगे क्या सीखा हमने सर, इसको करो पच्चीस चार सौ पचास और डिवाइडेड बाय आप किससे कर दो, फंड से। फंड वैल्यू कितनी है आपकी, तीन लाख, तीन लाख और इंटू में हंड्रेड, ये तो आपको पता है, इंटू में हंड्रेड ये पता है आपको, एट पॉइंट फोर परसेंट आ गया। लेकिन सर आपने कहा था कि आपका कई बार टेन ईयर के अंदर, टेन ईयर से ज़्यादा बच्चे परेशान हैं, टेन ईयर के कॉस्ट ऑफ इक्विटी के जो डब्ल्यू ए सी सी वाले हैं उन क्वेश्चंस के आंसर को इग्नोर करके चलिए, बिकॉज ऑफ वहां पे थोड़ा सा एक एरर की वजह से पूरे के पूरे आंसर मिस्टेक्स हो गए हैं। आपको क्या करना है यहाँ पे, आपने ये कर लिया। अभी मैं सेम क्वेश्चंस कहूँ कि सर इसी को ना आप मार्केट प्राइस से करके दिखाइए, तो जब मैं इसे मार्केट प्राइस से करूंगा, ठीक है, जब मैं इसको मार्केट प्राइस से करूंगा तो मार्केट प्राइस से हम क्या करेंगे सर, सेम पॉइंट लेंगे मार्केट प्राइस में। आप देखिए सेम क्वेश्चन को मैं लेके चल रहा हूं मार्केट प्राइस में, मार्केट प्राइस ये हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, ठीक है। मार्केट प्राइस, अगर हम मार्केट प्राइस की बात करें तो देखो जो इक्विटी शेयर कैपिटल है और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है और हमारा डिबेंचर है टेन परसेंट सपोज। अब जो इक्विटी शेयर कैपिटल लेंगे ना हम, that is ten rupees each है, तो दस हजार नंबर निकले, तो दस हजार इंटू में मार्केट प्राइस करेंगे, यानी दस हजार इंटू में मार्केट प्राइस ट्वेंटी था तो दो लाख। प्रेफरेंस शेयर हमारा कितने थे सर, पांच हजार। प्रेफरेंस शेयर को आप देखोगे पचास हजार था, सौ का एक था, पांच सौ था, सॉरी पांच सौ, पांच सौ इसको मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ दस से, दैट इज पचपन हजार आ जाएगा। डिबेंचर कितने थे, डेढ़ लाख यानी पंद्रह सौ, इसको नाइन्टी एट से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे नाइन्टी एट से, तो पंद्रह सौ इंटू में नाइन्टी एट, तो ये आ जाएगा वन फोर्टी सेवन, ठीक है, वन फोर्टी सेवन। अब आपका जो कॉस्ट रहने वाला है ना, दैट इज बिल्कुल सेम रहने वाला है, जैसे zero point one, zero point one zero और क्या था हमारा, यही कॉस्ट लेंगे one zero two, one zero two, और शायद पीछे वाले में मिस्टेक्स हो गया हो, वो जीरो पॉइंट जीरो सिक्स और zero six three six three six, यानी देखिए आप पिछले वाले क्वेश्चंस को भी मैं आपके सामने रखूंगा, अभी दोनों को कंपेयर करवाऊंगा, फर्क क्या है। यहां पे आएगा आपका दो बीस हजार, यहां पे point one zero two into में पचपन हजार, दैट इज छप्पन दस, यहां पे आपका point six three six into में वन फोर्टी सेवन, आपका नाइन थ्री फोर नाइन टू, ये सारी की सारी चीजें हैं। तो बीस हजार, छप्पन दस, nine three four nine two, मैं तो सारा करके दिखा रहा हूं आपको। तो ये आ जाएगा one one nine zero nine one zero two divided by, divide इसको कर लेते हैं कैसे, दो लाख पचपन हजार फोर्टी सेवन, या क्या चार लाख दो हजार, डिवाइड करेंगे चार लाख दो हजार, फॉर्मूले वगैरह हमने पहले करा हुआ है, इनटू में हंड्रेड, तो ग्यारह इक्यानवे जीरो दो डिवाइडेड बाय चार लाख दो हजार। ये मैंने बहुत ज़्यादा लिख दिया, तिरानवे हजार तो हो ही नहीं सकता। छः वन फोर्टी सेवन इंटू में पॉइंट जीरो सिक्स थ्री, बानवे सौ इकसठ, एक ज़्यादा पॉइंट आ गया, ये बानवे सौ इकसठ आ गया, ठीक है, ये गलत हो गया तो कोई बात नहीं, ठीक कर देते हैं इसको। बीस हजार छप्पन सौ दस बानवे सौ इकसठ, ये ठीक कर देते हैं। ये आ गया चौंतीस आठ सौ इकहत्तर डिवाइडेड बाय चार लाख दो हजार, चार लाख दो हजार, ये आ गया eight point six seven, eight point six seven. मैं पिछला क्वेश्चन भी करके दिखाता हूँ आपको, देखो अभी पिछले क्वेश्चंस को कंपैरिजन पहले, क्योंकि जो बच्चों के प्रॉब्लम है मैं पहले उन प्रॉब्लम के ऊपर डिस्कस कर रहा हूँ। ये रहा आपका क्वेश्चन, ठीक है। आ जाइए, मैं आगे सेम क्वेश्चन को पेस्ट मार रहा हूँ। आगे क्या, चलिए नहीं आ रहा, कोई बात नहीं। अब आप देख पाएंगे कि जो मार्केट वैल्यू और बुक वैल्यू में है, सिर्फ और सिर्फ क्या चेंज हुआ है, ये सिनेरियो चेंज हुआ है। कॉस्ट जो है वो सिमिलर है, कॉस्ट क्या है हमारा सिमिलर, सिर्फ ये सिनेरियो चेंज हुआ है। पहला एग्जाम्पल हर बच्चे को समझ में आया क्या है, डाउट स्पेशली सिर्फ कल bcom ऑनर्स वाले बच्चों का सॉल्व हो रहा है, प्रोग्राम वाले बच्चों का अभी डाउट सॉल्व नहीं होगा, कल से स्टार्ट होगा। अभी ऑनर्स वाले बच्चे एक स्पेशल नंबर दिया गया है, वहां पे WHATS APP करिए, वहां पे सॉल्व हो रहे हैं डाउट। जो स्पेशली आपके ग्रुप में नंबर टैग किए गए हैं उस नंबर पे भेजिए, पुराने नंबर पे अभी डाउट सॉल्व नहीं हो रहे और आपको टेक्स्ट मैसेज भी कर दिया गया है इनफैक्ट। अब चलिए हम अगले इसी क्वेश्चंस को दोबारा पढ़ते हैं। इसी क्वेश्चन को मैं एक बार और आपके लिए लेके चलता हूँ, ठीक है सर। इस क्वेश्चन को आप लेके चलेंगे, बिल्कुल हो गया। कितने बच्चों का आंसर आ गया? हाँ तो फिर कैसे आ गया? अब देखिए एक बार और करते हैं इसको। मैं सेम क्वेश्चन लेने वाला हूँ, यहाँ चेंज क्या करूंगा, दैट इज मैं ये पूरा का पूरा सिनेरियो चेंज कर देता हूँ। ये भी चेंज होगा, ये तो नहीं, खैर ये सब चेंज कर देते हैं। क्वेश्चन यही है, ठीक है। अब बच्चे क्या पूछते हैं उसके लिए मैं यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ। कुछ बच्चों को तो डाउट क्लियर भी हो रहा होगा, सर अच्छा ये पॉइंट था। पुराने वीडियोस में कई बार आ, जो है पुराने टेन ईयर के सॉल्यूशन से मेन बच्चे भटक गए हैं। मैंने यहाँ लिखा मार्केट प्राइस बीस रुपए दे रखा है और फ्लोटेशन कॉस्ट आपका टेन परसेंट है सपोज, और यहाँ पे फ्लोटेशन कॉस्ट टेन परसेंट है, ठीक है, और यहाँ पे फ्लोटेशन कॉस्ट टेन परसेंट, सभी में फ्लोटेशन कॉस्ट टेन परसेंट है। अब सबसे पहले मैं केई निकाल लूं। केई क्या था हमारा, dividend to, flotation cost ten percent है तो इस केई में से माइनस होगा सर, यानी मार्केट प्राइस में से माइनस होगा, ये आ जाएगा अठारह। केपी की बात करें तो केपी हमारा कितना है सर, जो डिविडेंड आएगा तो डिविडेंड तो फेस वैल्यू पे ही निकलेगा, दैट इज टेन, और डिवाइडेड बाय करेंगे फ्लोटेशन को टेन परसेंट माइनस करके एक सौ दस में टेन परसेंट माइनस करेंगे, यानी टेन परसेंट माइनस करेंगे तो नाइनटी नाइन।
केडी निकालेंगे तो केडी तो हमारा इंटरेस्ट तो यही आएगा, दैट इज हमारा दस रुपए, डिवाइड जो करेंगे 98 पे फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस करेंगे, दैट इज आपका आ गया यहाँ पे 88.2। अब इन सभी का इस तरीके से आपका वेट जो भी निकाला जाएगा कॉस्ट, दो डिवाइडेड बाय अठारह इंटू में सौ, eleven percent, ten divided by ninety nine into में सौ, ten point one zero, ten point one zero, दस डिवाइडेड बाय eighty eight point two. और अभी मैंने डाउट के लिए जो नंबर दिया है ना, वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ टेक्स्ट नहीं है, मान लो सिर्फ और सिर्फ आप वहां व्हाट्सअप करें, क्योंकि कॉल सभी के आने लगेंगे तो किसी का डाउट सॉल्व नहीं होगा। अब यहाँ कॉस्ट में क्या करोगे, 0.111 जो भी आ गया आपका, 0.101, 0.1137 ये आ गया। फिर मल्टीप्लाई करके तो आप एक्सपर्ट हो, फिर तो आप कर ही सकते हो। तो पहले फ्लोटेशन कॉस्ट का पंगा समझ में आया कि किस पे माइनस करना है फ्लोटेशन कॉस्ट। अब डिस्काउंट और प्रीमियम पे आ जाऊंगा मैं। पहले फ्लोटेशन कॉस्ट की बात करो, सभी को क्लियर है ये? सर प्लीज पास होने के लिए बता दो कि लीवरेज और ईबीआईटी एनालिसिस के अलावा क्या करें। देखिए मैंने लास्ट क्लास में भी बताया है और सारा का सारा भी लास्ट में बता दूंगा। पहले इसमें बताइए जो बच्चे कर रहे थे, एग्जिस्टिंग स्टूडेंट थे, उनको कोई डाउट है क्या इसमें? उनको कोई डाउट है क्या? मार्केट वैल्यू में कह रहे हैं कि सर नो रिप्लाई। मैं अभी सामने नंबर भी लिख दूंगा, मैं नंबर लिख देता हूं। अभी भी स्टिल देखेंगे ना, क्योंकि डाउट तो मैंने ही सॉल्व करना है, मैं क्लास ले रहा हूं तो अभी रिप्लाई कहाँ से आएगा। अभी सिर्फ 58 डाउट्स हैं इसमें पेंडिंग, 58। उसमें कौन कौन है? अनुराधा, अनुराधा अभी आपने डाउट भेजा है I think. Anuradha, Anuradha sir उसी नंबर पे टेक्स्ट किया है। तो अनुराधा देखो अभी मेरे पास जो डाउट है, मैं आपका ही डाउट दिखाऊं तो आपका जो डाउट आया है ना, अभी मैं क्लास के बाद ही सॉल्व करूंगा, क्योंकि ये सारे डाउट मुझे सॉल्व करने हैं। आपने 2:21 पे भेजा, ये आ गया, ये आ गया, कैसे फाइंड करें? अनुराधा का एक क्वेश्चन है, तो 10 ईयर वाले क्वेश्चन। अब दूसरी बात अभी मैं क्लियर करूंगा, जिन बच्चों के रह गए डाउट रीटेक कर दीजिए, मैंने ओपन कर दिया क्योंकि, फिर अभी डाउट ले लेते हैं। चलिए ये वाला पॉइंट बताइए पहले क्लियर है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल एक चैप्टर को क्लियर कर लें। मैं एक बार रिपीट कर देता हूं, 88.2 कैसे आया, ठीक है सर 88.2 कैसे आया, क्योंकि जो भी मार्केट प्राइस है, सभी मार्केट प्राइस पे मैंने 10-10% फ्लोटेशन कॉस्ट जो था वो माइनस कर दिया। सभी मार्केट प्राइस पे 10-10% फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस कर दिया। तो आप 98 पे 10% माइनस करेंगे तो 98 पे 10% माइनस करेंगे क्या आएगा, 98 पे 10%, तो माइनस करके देखिए 88.2 आ रहा है, तो इस तरीके से आ गया, ठीक है।
बिल्कुल सेलिंग प्राइस और मार्केट प्राइस सेम होता है, इसमें फर्क नहीं होता, लेकिन जब दोनों प्राइस आपको गिवन हो तो आपको मार्केट प्राइस को कंसीडर करके चलना है, ठीक है ना। सॉरी, सेलिंग प्राइस को कंसीडर करना है क्योंकि वो बेच रहा है, हमें कॉस्ट तभी निकालेंगे। Anshika Goyal sir, retain earning लेंगे क्या मार्केट वैल्यू में? हाँ, मैं अभी अभी और भी एग्जांपल कराऊंगा। पहले मैंने, मुझे देखो ऐसे पूछोगे तो फिर शायद डिले हो जाए, आ, कल एग्जाम भी मैं ज्यादा वक्त नहीं लेना चाहता, जो अभी बताया वो समझ में आ गया, उसके बाद रिटेन अर्निंग ले लूंगा, उसके बाद प्रीमियम ले लूंगा, डिस्काउंट ले लूंगा, खत्म हो जाएगा। अभी जो कराया है इसमें डाउट है, हाँ या ना मुझे क्लियर कर दो आप। नो डाउट। चलिए एक और पॉइंट पे आ जाते हैं। चलिए मैं एक एक एग्जांपल लेता जाऊंगा और करता जाऊंगा। आ जाइए, मैं अब इस क्वेश्चंस के अंदर सेम क्वेश्चन लेने जा रहा हूं और फिर से मैं कुछ चीजें चेंज करूंगा, और यही तो चेंज करना है बस मुझे, और आपको बताते जाना है, ठीक है। वीडियो आपके पास मिल जाएगी, लाइव में अभी आ जाएगा, आप देख करके आराम से देख लेंगे। अगेन मेरा क्वेश्चन यही है, इसके अंदर मैंने बोला कि इसके ऊपर टेन परसेंट, इसके ऊपर भी टेन परसेंट और इसके ऊपर भी ten percent, that is flotation cost, flotation cost. और मैं कहना चाहता हूं कि जो इक्विटी शेयर है इस पे जो डिबेंचर है इसके ऊपर टेन परसेंट का डिस्काउंट अलग से है, यानी अब देखिए दो चीजें हो गई, फ्लोटेशन कॉस्ट भी हो गया और डिस्काउंट भी हो गया। तो नेट प्रोसीड्स कैसे निकालेंगे, ये बच्चों का प्रॉब्लम है। तो अब देखिए हमारा, अगर मैं केई की बात करूं तो वो तो सिंपल अठारह आएगा, टू अपॉन में एटीन और इंटू में हंड्रेड, जो कि आया था हमारा पहले आ जाएगा। केपी की बात करें तो केपी में अगेन हम टेन परसेंट माइनस कर देंगे तो हमारा सिंपल आ जाएगा एक सौ दस इंटू में टेन परसेंट, तो ये नाइन्टी नाइन आ जाएगा, तो यानी टेन अपॉन में नाइन्टी नाइन इंटू में हंड्रेड। अब ध्यान दीजिएगा केडी पे, बहुत फोकस करिएगा केडी पे। केडी पे देखा जाए इंटरेस्ट तो हमारा टेन ही रहेगा, लेकिन जो नीचे आएगा आपका नाइन्टी एट, तो हम क्या करेंगे नाइन्टी एट पे फ्लोटेशन कॉस्ट निकालेंगे, दैट इज कितना आएगा नाइन्टी एट पे हमारा दस परसेंट नाइन पॉइंट एट। लेकिन डिस्काउंट भी यहां से माइनस करना है क्योंकि मैंने बोला इस पे डिस्काउंट भी है। डिस्काउंट फेस वैल्यू पे निकलेगा, आप ध्यान देना डिस्काउंट किस पे निकलेगा, फेस वैल्यू, माइनस में दस करेंगे। डिस्काउंट आपको मार्केट प्राइस पे नहीं निकालना या प्रीमियम आपको मार्केट प्राइस पे नहीं निकालना, ठीक है ना। तो नाइन्टी एट माइनस में नाइन पॉइंट एट माइनस में दस, तो ये सेवेंटी एट पॉइंट टू आ गया, सेवेंटी एट पॉइंट टू।
इंटू में हंड्रेड, टैक्स ले नहीं रहा तो इसके हिसाब से ten divided by seventy eight point two into में हंड्रेड, तो ये आ गया ट्वेल्व पॉइंट सेवन, तो जीरो पॉइंट वन टू सेवन इस तरीके से आ गया। और ऊपर वाले का जो पहले आया था वही आ गया। पहले ये समझ में आया कि हमें क्वेश्चन बुक वैल्यू का हो, देखो मैं बुक वैल्यू का कर रहा हूं लेकिन सारी चीजें कैलकुलेशन मार्केट प्राइस पे, बस चेंजेस क्या आएगा सर, ये आएगा, चेंजेस क्या आएगा, ये आएगा। अब जब मार्केट वैल्यू पे इसी क्वेश्चंस को करने जाऊंगा तो इक्विटी तो बीस से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये आपका एक सौ दस से ही मल्टीप्लाई होगा, नेट प्रोसीड से नहीं होगा मल्टीप्लाई, एक सौ दस से, और ये नाइनटी एट से। नेट प्रोसीड्स का पार्ट सिर्फ और यहां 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 लिया जाता है। ये क्लियर हुआ आपको? बताइए ये क्लियर हुआ? जो अभी बताया है ये देख लीजिए, बस क्लियर हुआ तो मैं आगे बढ़ूं रिटेन अर्निंग वाले पार्ट पे। यस, अब रिटेन अर्निंग वाले कुछ बच्चे पूछ रहे थे पार्ट, तो मैं रिटेन अर्निंग वाला पार्ट ले लेता हूं, रिटेन अर्निंग वाला पार्ट ले लेता हूं। आ जाइए रिटेन अर्निंग, इसी क्वेश्चंस को मैं थोड़ा सा चलिए अब बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू दोनों की बात कर लेते हैं। अब जो भी आंसर आपको सॉल्यूशन में गिवन होगा उन सभी को आप इग्नोर करके इसी अकॉर्डिंग करेंगे, ठीक है ना। हो सकता है टेन ईयर के अंदर कुछ क्वेश्चंस हैं जिसके अंदर एरर है, ध्यान रखिएगा, उसको रेक्टिफाई अभी करने के लिए बोला हुआ है, तो अब तो वो नेक्स्ट सेमेस्टर में ही नेक्स्ट सेमेस्टर वाले बच्चों को बेनिफिट मिल पाएगा। मैंने यहाँ पे रिटेन अर्निंग भी दे दिया, रिटेन अर्निंग दैट इज आपको दे दिया मैंने बीस हजार, ठीक है ना। अब अगर क्वेश्चन यही है, कोई फ्लोटेशन कॉस्ट नहीं, तो के ई कैसे निकालोगे, दो बटे में बीस, ये टेन परसेंट आ। अगर बुक वैल्यू कर रहे हो तो रिटेन अर्निंग भी दिखाओगे। अब कॉस्ट लिखूं तो मैं एक लाख और हमारा पचास हजार और डेढ़ लाख बुक वैल्यू पे है इसलिए, और आपका बीस हजार, और हमारा के ई दस आया तो जीरो पॉइंट वन, और रिटेन अर्निंग का भी सेम रहेगा, ध्यान देना रिटेन अर्निंग का भी आपका सेम रहने वाला है और इक्विटी शेयर का भी क्या रहेगा, सेम रहेगा, ठीक है। आगे बात करते हैं सर हम केपी की। सर केपी के अंदर दस बटे में और मार्केट वैल्यू एक सौ दस दे रखा है तो एक सौ दस आ गया, तो दस बटे में एक सौ दस ले लें, दस बटे में एक सौ दस इंटू में हंड्रेड, तो नाइन पॉइंट जीरो नाइन यानी नाइन पॉइंट जीरो नाइन, तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट नाइन जीरो नाइन, ठीक है। केडी निकाल लेते हैं ऐसे, केडी, केडी निकालेंगे कैसे, दस divided by ninety eight, ten divided by ten divided by ninety eight into में हंड्रेड, दैट इज आपका केडी आ गया ten point two zero, ten point two zero, तो ये आ गया जीरो पॉइंट टू जीरो, ठीक है ना। मल्टीप्लाई कर दीजिए सर, दस हजार पचास हजार इंटू में पॉइंट नाइन जीरो नाइन, पचास हजार इंटू में पॉइंट जीरो भी आएगा यहाँ पे ना, जीरो आएगा, ठीक है, जीरो नाइन जीरो नाइन, ये पैंतालीस सौ पैंतालीस, ये आ गया आपका तीन हजार, पॉइंट टू आया ना डिबेंचर, टू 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 नहीं, डिबेंचर का अमाउंट यहाँ और कुछ जीरो पॉइंट एक सौ दो, जीरो पॉइंट एक सौ दो, एक लाख पचास हजार इंटू में पॉइंट एक सौ दो, पंद्रह तीन सौ, और ये दो हजार। अब ये इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है, यानी एक लाख पचास हजार, तीन लाख बीस हजार, और ये दस हजार, पैंतालीस पैंतालीस पंद्रह तीन सौ दो, ये आ गया हमारा इकतीस आठ सौ पैंतालीस, ठीक है। यहाँ तक तो आपको क्लियर होना चाहिए नाउ। अब जो हम डब्ल्यू ए सी सी निकालेंगे वही इकतीस आठ सौ पैंतालीस divided by three twenty, divided by three twenty into में हंड्रेड, तो ये आ गया नाइन पॉइंट नाइन फाइव। एक तो ये आ गया। इसी क्वेश्चन को मैं मार्केट वैल्यू से अगर करूं, मैं इसी क्वेश्चन को मार्केट वैल्यू से अगर करता हूं मैं, तो मार्केट वैल्यू से क्या आंसर होगा? मार्केट वैल्यू से इसी क्वेश्चन को करते हैं, ठीक है, सेम क्वेश्चन है, एवरीथिंग इज सेम। तो मार्केट वैल्यू से जब करेंगे तो हमारा ये जो है यहाँ पे रिटेन अर्निंग नहीं लिया जाएगा, पहली बात सर, ये रिटेन अर्निंग मत लेना आप, ठीक है, कंफ्यूजन हो जाएगा। और ये सारे के सारे प्राइजेस भी चेंज हो जाएंगे। सारे प्राइजेस क्या चेंज होंगे, इक्विटी ट्वेंटी से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो दो लाख आ जाएगा सर, प्रेफरेंस शेयर एक सौ दस से मल्टीप्लाई होगा तो पचपन हजार आ जाएगा, और सर डिबेंचर नाइन्टी एट से मल्टीप्लाई आएगा होगा तो नाइन्टी एट वन फिफ्टी इंटू में नाइन्टी एट परसेंट ले लो, ये वन फोर्टी सेवन आ जाएगा, वन फोर्टी सेवन। अब हमें बस ये पार्ट चेंज करना होगा। यहाँ पे एक टेन ईयर में क्वेश्चन बच्चे ने बोला सर रिटेन अर्निंग ले रखा है, नथिंग, आप छोड़ दीजिए उसको, ठीक है। दो लाख पचपन हजार वन फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन, ये आ गया चार लाख दो हजार। तो जो अब आंसर आएगा इसका दैट इज चार लाख दो हजार का यही आएगा। ये पूरा का पूरा मल्टीप्लिकेशन जब करोगे ये तो ये चेंज हो जाएगा, समझ में आया? चेंज होके क्या होगा, ये मैं कर देता हूं, नहीं तो बोलेंगे ये तो चेंज किया ही नहीं आपने सर। तो चेंज करेंगे तो बीस हजार, ये चेंज करेंगे तो बीस हजार, पचपन हजार इंटू में point zero nine zero nine, पाँच हजार और एक सैंतालीस इंटू में पॉइंट वन जीरो टू, पंद्रह हजार मान लो इसका आ गया, सपोज दैट पंद्रह हजार, ठीक है। तो बीस और पाँच पच्चीस और चालीस हजार, यहाँ पे कैसे निकालोगे, दैट इज आपका चालीस हजार डिवाइडेड बाय चार लाख दो हजार, तो अप्रोक्स दस परसेंट आ जाएगा, चार लाख दो हजार तो इंटू दस परसेंट, नाइन पॉइंट ये आ गया, ठीक है। सर रिडीमेबल केडी इंपॉर्टेंट लेना है क्या? सभी में मार्केट प्राइस लेना है, रिडीमेबल हो चाहे इरिडीमेबल हो, जो डिवाइड करोगे ना नेट प्रोसीड्स में सभी में मार्केट प्राइस ही लेना है, मैं बस ये कहना चाह रहा हूँ। कई जगह पे मैंने कॉस्ट लिया हुआ है, कब लिया जाता है कॉस्ट प्राइस? अगर मैं आपको यहाँ पे कह दूं कि sir market value of debenture दे ही नहीं रखा, ये भी नहीं दे रखा, तो अब हम ऐसे केस में सबको फेस वैल्यू से कर देते हैं और ये अजम्पशन ले लेते हैं कि मार्केट प्राइस भी यही रहेगा, चेंज नहीं हुआ है, इसलिए वो हो जाता है आपका। फ्लोटिंग, फिर से वही बात आ गई उदित, अभी लास्ट वीडियो जो कराया आप देखिएगा, मैंने तीन तीन क्वेश्चन फ्लोटिंग का कराया। बुक वैल्यू पे फ्लोटिंग किसने कहा, अभी देखिए आपके सामने कराया, इसलिए मैंने अलग अलग रखा है। आप बताइए मुझे फ्लोटिंग किस पे निकाला है, ये मैंने इन प्राइसों पे फ्लोटिंग निकाला है। तो बुक प्राइस कौन सा होता है, बुक प्राइस ये होता है, बुक प्राइस इसे बोलता हूं मैं बार बार ना, कई बार बच्चों को हो सकता है कंफ्यूजन। फेस वैल्यू को मैं बुक वैल्यू बोलता हूं, बुक प्राइस। फ्लोटिंग होता है मार्केट प्राइस के ऊपर ही निकलेगा। हाँ, डिस्काउंट और प्रीमियम जो मैंने निकाला था यहाँ टेन परसेंट का डिस्काउंट, वो किस पे निकलता है, फेस वैल्यू पे निकलता है। पहले एक बार इसको देख लीजिए, डाउट है तो। ये रहा आपके सामने दोनों वैल्यूज है, बुक वैल्यू भी और मार्केट वैल्यू भी डिस्कस करके। आगे आंसर आपका, सबका आंसर आ गया पूरा पूरा। तो अगली क्लास के अंदर हम क्या करेंगे, न्यू चैप्टर दैट इज आपका सिंगल एंट्री सिस्टम, दो क्लास का चैप्टर होगा, तो आपका सिंगल एंट्री रह जाएगा बस, आगे बाद में करेंगे फिर। हाँ, अगर आ जाओगे तो हो जाएगा। क्लियर है आपको? गुनगुन बंसल सर एक रिवीजन भी बुक टेबल टेबल में सर एक रिवर्स भी आता है बुक टेबल टेबल में। गुन गुनगुन मुझे समझ में नहीं आया आपने क्या बोला, रिपीट करें।
एडिशनल फंड होगा, जैसे मान लो बच्चों ने कहा कि सर एडिशनल फंड बता दो, मैंने कहा कि एक एडिशनल फंड आ गया मान लेते हैं दो लाख, और अब इसमें देखना होगा कि ये इक्विटी शेयर कैपिटल है या डिबेंचर है। अगर इक्विटी है तो इसी इक्विटी में जुड़ जाएगा और डिबेंचर है तो इसी डिबेंचर में जुड़ जाएगा, पार्टली होगा तो उस रेशियो में बस जुड़ जाएगा वो, उसमें और ऐसा कुछ नहीं करना आपने। अब मैं कुछ बता देता हूं, देखो जितना मुझे कॉस्ट ऑफ कैपिटल में थोड़ा कंफ्यूजन क्लियर करना था कर दिया। अब कुछ बच्चे बोल रहे हैं हाउ टू पास, पास बता दो। तो देखो पास की मैं अगर मैं बोलूं कि सर ये ये कर लो, तो आप पहले सबसे पहले समझिएगा, जिन बच्चों ने पूरा सिलेबस कर लिया है उसके लिए ये चैप्टर है ही नहीं, उसके लिए ये चैप्टर है ही नहीं जिन बच्चों ने पूरा का पूरा सिलेबस कर लिया है बिल्कुल भी, मतलब कि ये वाले जो मैं वीडियो बना रहा हूं उन बच्चों के लिए है ही नहीं। पास होने वाले बच्चे ये हैं जिन्होंने दो दिन पहले स्टार्ट किया, कुछ चैप्टर कर लिया, कुछ नहीं करा, उनके लिए है। जो बच्चे स्टार्टिंग से करते आए थे वो तो पूरा पूरा करें, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहली बात आपका, सबसे पहली मैं बात, बात करूं तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा आपको पास होने के लिए। देखो थ्योरी जो है आपका, थ्योरी सेक्शन आपका थर्टी मार्क्स का है, मैंने लास्ट क्लास के अंदर डिस्कस किया था आपसे। कुछ पार्ट वन आप सबसे पहले लीवरेज करो, नंबर दो पे आप ईबीआईटी ईपीएस करो। लीवरेज के अंदर जो है ईबीआईटी ईपीएस में इंडिफरेंस पॉइंट और ईपीएस निकालना सीखो। नंबर थ्री आप वैल्यू ऑफ फर्म करो, वैल्यू ऑफ फर्म। नंबर चार आप कॉस्ट ऑफ कैपिटल, अभी भी कॉस्ट ऑफ कैपिटल बताया। जब ये पूरा का पूरा आप कर लेते हो, you are able to fifteen marks का क्वेश्चन करने के लिए आप एबल हो जाते हो, पंद्रह नंबर के क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो बड़े आसानी से, इंक्लूडिंग थ्योरी, जो थ्योरी बताया हुआ है। डिविडेंड पॉलिसी करो, अगर डिविडेंड पॉलिसी भी कर लेते हो तो आपके फिर से पंद्रह नंबर के लिए आप एलिजिबल हो गए, यानी आप पंद्रह नंबर ले चुके हो, तीस नंबर। इसके बाद जो आप वर्किंग कैपिटल करोगे, ऑपरेटिंग साइकिल करोगे, क्रेडिट पॉलिसी करोगे, अगर ये कर लेते हो आप तो इसके अंदर भी आप पंद्रह नंबर एलिजिबल हो जाते हो, इंक्लूडिंग थ्योरी भी देखना है आपको, थ्योरी भी बताया हुआ है। तो ऐसे करोगे तो आप पैंतालीस नंबर स्कोर कर पाओगे, थ्योरी भी साथ में करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद आप यूनिट नंबर वन करो जो कि थ्योरी का चैप्टर है, दस नंबर और प्लस टीवीएम है, जो बहुत सिंपल सा टीवीएम था, और टीवीएम में जो करा रखा है तीन क्लास के अंदर मैंने पूरा कवरअप करवाया था कॉन्सेप्ट के हिसाब से, जो हो जाएगा। ये करोगे अगर यूनिट नंबर वन तो पंद्रह नंबर के लिए एलिजिबल हो जाओगे। इसके बाद यूनिट टू आता है, दैट इज आपका कैपिटल बस्टिंग। कैपिटल बस्टिंग कैसे करना है, कुछ बच्चे क्या कर रहे हैं सीधा सीधा क्वेश्चन इमेज क्लिक करके भेज रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं, आप सबसे पहले जो भी क्वेश्चंस कर रहे हो, जो भी what ever X Y Z कोई भी क्वेश्चन कर रहे हो, तो कैसे ढूंढना है नहीं ढूंढना है, मैं सारी चीजें आपको बता देता हूं। पहले नहीं तो काफी सारे बच्चे ना परेशान अननेसेसरी के हो रहे हैं, डाउट में वही क्वेश्चन बार बार भेज रहे हैं, तो उसका कोई ज्यादा आपको एक तो रिप्लाई थोड़ा सा मान लेते हैं डिले हो गया, रिप्लाई डिले हो गया तो आपका टाइम वेस्ट हो गया उस क्वेश्चन के लिए, है ना। तो उसके लिए मैं क्या करना चाहता हूं कि मैंने देखो आपके COURSE में किस तरीके से डाला हुआ है बना के। आप COURSE कंटेंट में जाएंगे सबसे पहले, ठीक है। COURSE कंटेंट में जाने के बाद आप सबसे पहले तो आप पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। मैं अभी दिखा देता हूं आपको कौन सा पीडीएफ डाउनलोड करना है और कैसे करना है। सबसे पहले तो एक पीडीएफ मैं टेन ईयर का भी अभी अपलोड करवा देता हूं, कर दूंगा अभी मैं जाके टेन ईयर वाला, कि टेन ईयर के कौन से कौन से क्वेश्चंस के वीडियो मिल जाएंगे ताकि आप परेशानी ना हो। अब सबसे पहले आप जैसे कि मैं नीचे जाता हूं, अगर मैं नीचे जाऊं यहाँ पे इंटरनल एग्जाम से रिलेटेड मैंने डाला हुआ है, इंटरनल एग्जाम काम का नहीं है। टू डे प्लान का मैंने बता दिया था कैसे करना है, इसमें भी हालांकि मैंने बताया है। Most expected question theory, theory में कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकते हैं पेपर में वो डाला हुआ है। सारे क्वेश्चंस टेन ईयर के डाले हुए हैं, सॉल्यूशन वहां मिल जाएंगे अगर। इसके बाद मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जो लीवरेज वगैरह में से आ सकते हैं वो डाले हुए हैं, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ वाले डाउट जो नंबर दे रखा है, तो पहली बात इस वाले डाउट वाले नंबर पे डाउट आपके सॉल्व नहीं होंगे क्योंकि न्यू नंबर जो आपके ग्रुप में पिंग किया हुआ है ऑनर्स वाले बच्चों के लिए उस पर सॉल्व होगा। अब यहाँ पे देखिए आपके ऑल क्वेश्चंस डिटेल, अब ये वाला सबसे पहले आप डाउनलोड कर लीजिए। देखिए ये पीडीएफ आपको डाउनलोड करना है। आप कोई भी क्वेश्चंस करने बैठे, इसके अंदर जितने भी आपको टाइटल्स और जितने भी क्वेश्चंस गिवन है सारे बुक्स के गिवन है, ठीक है। आप सपोज करो बुक का कोई भी लीवरेज चैप्टर उठाया आपने और क्वेश्चन नंबर आप दस करने बैठ गए या क्वेश्चन नंबर आप नौ करने बैठ गए, आठ करने बैठ गए, कोई भी क्वेश्चंस कर रहे हो प्रैक्टिस के लिए, तो अगर आपने क्वेश्चन नंबर आठ करने बैठे तो आपको यहाँ पता चल गया क्वेश्चन नंबर आठ का सोल्यूशन आपको वीडियो में है, तो मुझसे पूछने की जरूरत नहीं है, वीडियो देखोगे तो सर वीडियो कौन सा है, क्लास नंबर थ्री में मिल जाएगा आपको। ऐसे ही आप लीवरेज का पंद्रहवां क्वेश्चन कर रहे हो, हो ही नहीं रहा, आपने क्या करा डाउट क्लिक करके भेज दिया, वेट कर रहे हो कि पंद्रहवें क्वेश्चन का बता दो क्योंकि इतने सारे वीडियो को आपने देखा ही नहीं। आपने सबसे पहले पीडीएफ में ढूंढना है क्या पंद्रहवां क्वेश्चन इसमें सोल्यूशन है। अगर पंद्रहवां क्वेश्चन दे रखा है क्लास नंबर चार में तो मुझे भेजने की जरूरत नहीं, आप वहीं से वीडियो से अच्छे से समझ सकते हो, ठीक है। ऐसे ही आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल मिल जाएगा। किसी बच्चे ने बोला कि सर मुझे ना सिक्स क्वेश्चन नहीं आ रहा है, इमेज भेज दिया, मुझे समझ में नहीं आ रहा है इसमें क्या है, डाउट भी भेज दिया। अब डाउट बच्चों के होंगे तो वो थोड़ा सा डिले भी हो सकता है, लेकिन आपको पता है कि आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल में जाना है, six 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 है या नहीं है, है सिक्स क्वेश्चन कौन सी क्लास में, क्लास नंबर थ्री में, क्लास नंबर थ्री जाना है कंटेंट के अंदर, लेटेस्ट वाले के अंदर सिक्स क्वेश्चन देखना है और सिक्स क्वेश्चन आपने समझ लेना है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चंस का सॉल्यूशन सॉल्व करने का। सभी के डिविडेंड पॉलिसी है, मान लेते हैं क्वेश्चन कोई बच्चा बोल रहा है कि सर मुझे क्वेश्चन नंबर दो नहीं आ रहा है डिविडेंड पॉलिसी का, तो दो क्वेश्चन है क्या, ये रहा टेन पॉइंट टू, कौन सी क्लास में मिलेगा, दूसरे क्लास में, सब कुछ लिखा हुआ है प्रोग्राम वाले बुक में, ऑनर्स वाले बुक में, आठ मिनट का क्वेश्चन कराया हुआ है, स्टार भी लगाया हुआ है। तो इस हिसाब से आप पहले सोल्यूशन करें। इसके साथ साथ बच्चों का एक और पॉइंट आ जाता है कि सर टेन ईयर के क्वेश्चंस करने बैठे हैं तो बिल्कुल एग्जाम टाइम पे करना है, तो आप यहाँ पे देखेंगे ना तो कुछ लीवरेज बहुत सारे आज भी मैंने वीडियोस के अंदर क्वेश्चंस अपडेट कराए हैं।
शिवदास टेन ईयर ऑल क्वेश्चंस, जो आपके पास टेन ईयर है उसके सभी क्वेश्चंस आपको यहाँ पे चैप्टर वाइज मिल जाएगा। सपोज करते हैं हम आ जाते हैं कॉस्ट ऑफ कैपिटल, वैसे ही आप देखना नहीं है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल सेल्फ करना है आपने, ठीक है। अगर हम देखते हैं तो हमारा यहाँ पे सारे क्वेश्चंस अंदर मिल जाएंगे। जो क्वेश्चन नंबर आपके टेन ईयर नए वाले टेन ईयर में है वही क्वेश्चन नंबर यहाँ डाला है, भले ही अंदर कोई भी क्वेश्चन नंबर डाला हुआ है उसको इग्नोर करके चलना है, ठीक है। अब ऐसा ही कोई बच्चा बोलता है सर मैं तो वर्किंग कैपिटल कर रहा हूं और मेरा वर्किंग कैपिटल समझ में नहीं आ रहा, वर्किंग कैपिटल समझ में नहीं आ रहा, तो इसमें ढूंढोगे आप वर्किंग कैपिटल, आ जाओ भाई ऑपरेटिंग साइकिल वर्किंग कैपिटल, कौन सा क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा इसको क्लिक कर लोगे। सर क्वेश्चन नंबर ये दे रखे हैं वर्किंग कैपिटल के, अब इसमें ऐसा मत समझना सात से करा रखा है तो एक से सात तो कराए नहीं, एक से सात दूसरे चैप्टर के क्वेश्चन है, तो उसके हिसाब से आपको सारा का सारा जिस बच्चे का डाउट आ रहा है डाउट क्लियर का तरीका है। और मैंने ये भी बता दिया कि कैसे कैसे पढ़ना है। लास्ट टाइम है, कल सुबह साढ़े नौ बजे पेपर है, आप मैं यहाँ पे मेरे भरोसे ना रह के आप अपने भरोसे ज्यादा रहोगे तो वो ज्यादा बेटर है। साढ़े नौ बजे पेपर है, उसको अपने अकॉर्डिंगली इजीली दे सकते हो यहाँ पे। और ये सारे टॉपिक्स करके जाओ। सबसे जो आसान टॉपिक है मैं कहूंगा ये वाला यूनिट, फिर डिविडेंड पॉलिसी। अब इतने टाइम में तो आप डिविडेंड पॉलिसी कर लो या ये वाला कर लो। थ्योरी कैसे आएगा, जो लास्ट लाइव क्लास देखोगे ना थ्योरी वाला टू, थ्योरी टू, उसमें कौन कौन से थ्योरी इंपॉर्टेंट है वो बताए हुए हैं और उसकी डिटेल वीडियो भी उसके अंदर मिल जाएगी आपको। सर अगर सेलिंग प्राइस मेंशन है not market price then the market value will be share, बिल्कुल सेलिंग प्राइस पे ही लेंगे गुनगुन जब हमें मार्केट प्राइस नहीं गिवन। बिल्कुल डब्ल्यू एम सी सी में सिर्फ एडिशन, एम सी सी का आपका सिलेबस का पार्ट ही नहीं है, मना किया हुआ है, वो तो मैंने एक्स्ट्रा कराया हुआ है। अब सभी चैप्टर में जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस है, लास्ट के क्वेश्चंस है आपके बुक्स के, उन सभी क्वेश्चंस को या प्रैक्टिकल क्वेश्चंस है उस क्वेश्चंस को कोशिश करिए अवॉइड करें। जितने क्वेश्चंस क्लास में करा रखे हैं उन्हीं में से आपका पेपर बनने वाला है। सर इसमें से हम पास हो जाएंगे अगर इनकम टैक्स का भी कुछ बता, इनकम टैक्स का लिए शेड्यूल लगाया हुआ है, अभी मैं इसी पे लगा हुआ हूं, इसके बाद मैं फिर इनकम टैक्स का भी बता दूंगा आपको क्या शेड्यूल है, ठीक है। फिर से बता दो जो आपने लिखा है, अभी आप वीडियो देख लेना, अभी आ जाएगा।